जो हम योगा को समझते हैं, वो हम समझते हैं तो जो हम poses को देखते हैं, exercises को देखते हैं, वो सिरफ postural medicine है, postural therapy है, योगा का एक पार्ट है, लेकिन actual योग क्या है? एक्शल योग है, हमें जोडने का नाम, योग की अगर मीनिंग बात करते हैं, तो मतलब है union, यानि की मिल, संयोग, जोड, किस से? हमारे मन, बुद्धी, चित, अहंकार और स्रिष्टी, परमात्मा से, तो actual योग सब चीजों से जोडने का नाम है, और योग से जोड़ जाता है न, वो उसके जीवन में पूरा का पूरा बदलावा जाता है, खाली योगा की exercise अगर हम करते हैं, या हम सिरफ कुछ आसन करते हैं, तो वो एक तरह का जैसे आप जिम जा रहे हो, या आजकल जो exercise करते हैं, वो उतना ही हैं, लेकिन अगर actual योग है, तो वो पूरा का पूरा वर्दीत है, अश्टांग योग में, यम, नियम, प्रानयाम, ध्यान, आसन, समाध्धी, प्रत्याहार, तो ये सब जो हमारे य आज आप लोगों से मिलने का इसी भाने मुलाकात हो गई, तो मैं आपको कोशिश करूँगा सिर्फ वो सब बताने की जो आप रोज कर सकते हो, क्योंकि योग आप रोज घर पे करते हो, और कुछ ऐसी बातें, जो हम लोग अपने हॉस्पिटल्स में, अपनी क्लिनिक्स में रोज प्रैक्टिकल देखते हैं, कि हार्ट अटक पड़े तो क्या करें, पैरलिटिक अटक पड़े तो क्या करें, ब्रेंस्टेक हो जाए तो क्या करें, अब एक छोटी सी बात ही है, मालो आप कहीं भी घूम रहे हो या घर पे ही हो, किसी को हार्ट अट अट पड़ जाए, तो आप क्या करोगे आप फोन करोगे एम्बुलेस को बुलाओगे या कुछ भी कोशिश करोगे घर में आस्पिन की गोली पड़ी है वो ढूंडोगे अब मालो ब्रेन स्टोक पड़ोगे तो क्या करोगे तो ये छोटी छोटी बाते जो हम रोज प्रेक्टिकल करते हैं मेरा मकसद होगा कि साथ साथ थोड़ा थोड़ा कुछ करते जाएंगे और साथ साथ मैं आपको कुछ थोड़ा सा गाइड करता जाओंगा ताकि आपको भी जीवन भर में वो चीजें काम आए तो जो आप घर पे करते हो योगा प्राणायाम करते हो या जो हम पोजिस देखते हैं वो सब आसनों के अंदर आते हैं तो जब हम बिल्कुल शांत बैठते हैं नॉर्मल चौकड़ी लगा के बैठते हैं तो इसको हम सुखासन बोलते हैं और सुखासन में हम जब ये इसके साथ मुद्राओं का भी बहुत बड़ा रोल है लेकिन अब जब हम ध्यान लगाते हैं तो ये ध्यान मुद्रा इसको बोला गया ये जो उंगली है और अंगुठा आप टच करते हो ये इतना वंडरपुल परभाव करती है कि हमें मालूम नहीं है जैसे अपने एक सुना होगा अपना हाथ जगन नाथ सुना है ना तो अपने हाथ को ही हम चाहें तो इस हाथ से ही न हम पूरी बोड़ी को बैलन्स कर सकते हैं जैसे ऐसे करो हाथ को आप लोग शुरुआत करते हैं ये वाली उंगली जिसको रिंग फिंगर बोलते हैं इसको ऐसे पकड़ के प्रेस करना है ये प्रिथ्वी तत्व है तो प्रिथ्वी ये इसको मलब धर्ती फिर अब छोटी उंगली जल अंगुठा अगनी वाईयू दबाना भी है इसको साथ साथ और ये बड़ी उंगली अकाश ये पांच तत्व हैं जो हमारे बोडी में अगर बैलन्स हो जाएं तो हम बिमार नहीं पड़ सकते और इनको बैलन्स करने का सबसे बड़ा सूत्र इन पांच उंगलियों में ही है तो एक बार करते हैं प्रैक्टिस फटा फट शुरू करते हैं धर्ती जल अगनी वाईयू अकाश ये मैंने आपको पांच तत्व के नाम बता दिया अब इनके मंत्र हैं इसका जो धर्ती का मंत्रा ये है लम तो हम मंत्रों के साथ करते हैं इसको तो मेरे साथ बोलेंगे लम फिर आगे है जल इसका क्या है वम फिर अगनी इसको बोलते हैं रम फिर ये आगे हमारी कौन से उंगली वाईयू ये है यम इसको हाट शकर भी बोलते है तो यम फिर बड़ी उंगली जिसको हम आकाश तत्व बोलते हैं इसका मंत्रा है हम है और उपर बिंदी हम ये जो आपने पहली उंगली दवाई थी जिसको धरती हमने बोला ये मुला धार चकर का मंत्रा है ये रीड के अड़ी के बिलकुल नीचे सित होता है मैं आपको दो ऐसी क्रियाएं सिखा रहा हूँ कुछ नहीं कर सको के ना सिर्फ वही कर लेना तो भी गाड़ी चल जाएगी तो पहले मैं आपको कुछ एक्सराइस दाता हूँ पांच एक्सराइस का सेट बता दाता हूँ जो आप रोज नियम से करोगे तो छोटी मोटी जितनी भी प्राबलम से लाइफ की और खाली आपकी प्राबलम हेल्थ वाइस ठीक नहीं होगी हेल्थ वाइस भी मेंटली भी स्प्रिचुली भी और किसी को नीद नहीं आती होगी डिप्रेशन होगा एन एक्जाइटी होगी थकान रगती होगी उन सब में भी बेनिफिट मिलेगा तो सबसे पहले हम करेंगे कमर सीधी करेंगे चौकडी मारके कमर बिल्कु सीधी रहेगी हमने पेट के नाभी के निचले हिस्से को अंदर खीचना है ठीक है? Yes स्ट्रेच खीचो अंदर और खीचो इतना खीचो इतना खीचो दुखने लग जाए और खीचो और खीच के रखना उसको छोड़ना नहीं है और खीचे वेए पेट को ज़ी और खीचना है और खीचो relax आप आईरवेद में सुनते हो ना की 80 to 90 व्रंट बिमारियां पेट से होती है पेट से बोल दिया पेट में क्या पेट में क्या चीज़ से होती है नाभी इंबेलंस जिसको आप धरन पढ़ना बोलते हो या आंतों के अंदर मल चिपक जाना या आंतों में इंफेक्शन हो जाना तो ये हमें पेट को सेट कर लिया तो लगबग 80-90% प्राबलम सॉल्व हो जाएगी अब पेट सेट करने का मतलब लोग सोचते हैं सिर्फ पेट साफ होना पेट साफ होना उसका एक आयाम है हमारी एनरजी को बैलंस करना यानि कि नाभी चकर को तो ये नाभी चकर को जो हमारा स्वाधिष्ठान चकर है उसको सेट करती है एक बार फिर करते हैं stretch इसको आप ध्यान मुद्रा में भी कर सकते हों नहीं तो ऐसे घुटनों भी हाथ रख के भी कर सकते हो खीचो अंदर पेट को और खीचो और खीचो और खीचो चेहरा नहीं खीचना face relax रहेगा relax इतना खीचना है कि दुखने रख जाएं आठ बार करेंगे इसको yes एक बार फिर stretch खीचे पेट अंदर और खीचे और अंदर और अंदर और अंदर relax एक बार और पेट के नाभी के निचले हिस्से को अंदर खीचेंगे yes stretch और खीचो और अंदर और अंदर और अंदर खीचे पेट को यह और खीचते जाओ अंदर और फेस पे हलकी से स्माइल रहेगी relax आप कपाल भाती में तो सिरफ पेट को ऐसे से करते हूँ न तो कपाल भाती भी यही है लेकिन मैं आपको वह बता रहा हूँ जो निचोड है कि कुछ नहीं करने का टाइम मिला तो बस यही कर लेंगे अपन yes एक बार और stretch खीचे अंदर इसको पेट को और खीचे और अंदर और अंदर और अंदर और अंदर relax एक बार और stretch पूरा जोर लगाओ पेट कीचने में अंदर relax आप इस क्रिया को घर पे करोगे आँख बंद करोगे ज़्यादा फाइदा होगा और सांस का कोई ध्यान देना बाडी अपने आप इतनी intelligent है वो अपने आप सांस को adjust कर लेती है कई बार हम सांस के ध्यान के चकर में क्रिया गलत कर लेते है आप बाडी पे भरोसा रखो बहुत intelligent है इसको अपने आप पता है कि मुझे कब सांस लेनी है और कब सांस छोड़नी है तो last बार करते हैं एक बार और stretch खीचे अंदर और अंदर और अंदर relax तो ये थी पहली क्रिया जिसको हमने पेट को अंदर खीचा टोटल आठ बार करना है इसको हमने